Hello guys this is Raj welcome to academy तो इस वीडियो में हम कुछ सी लैंग्वेज के basic टर्म्स के बारे में डिस्कस करेंगे। जैसे कि सी लैंग्वेज होता क्या है? सी लैंग्वेज के हिस्ट्री देखेंगे और सी लैंग्वेज क्यों करना चाहिए इंपॉर्टेंस ऑफ़ सी लैंग्वेज तो uh, सबसे पहले अगर हम बात करें सी लैंग्वेज होता क्या है तो C language computer programming language है। कंप्यूटर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज मतलब क्या होता है कि कंप्यूटर की एक टाइप की भाषा है जैसे हिंदी हमारी भाषा है, उसी तरह कंप्यूटर की भाषा क्या होता है सी लैंग्वेज होता है। तो अगर सी लैंग्वेज की बात करें तो जैसे एक्चुअली में कंप्यूटर जो होता है सिर्फ़ मशीन लैंग्वेज मशीन लैंग्वेज क्या होता है वो अगर हम बात करें, अब मशीन लैंग्वेज क्या होता है कि दुनिया की हर चीज़ को ज़ीरो और वन के फॉर्म में मतलब बाइनरी डिजिट्स के फॉर्म में चीज़ें समझती है। आ, ये क्यों है? क्योंकि आ, अगर हम कंप्यूटर की बात करें तो कंप्यूटर क्या होता है? इलेक्ट्रॉनिक मशीन होता है। अब मशीन क्या होता है कि मशीन सिर्फ़ ज़ीरो और वन को ही समझ सकता है। ज़ीरो वन क्या होता है? एक टाइप का समझ सकते हैं कि रिलेटिव टर्म्स होता है। जैसे अगर हम एक फ़ैन की बात करें, एक फ़ैन है अगर सपोज़ दैट तो फ़ैन अगर ऑन है तो वो वन स्टेज है मतलब वन वाला कंडीशन है। अगर फ़ैन ऑफ़ है तो वो ज़ीरो वाला कंडीशन है। वैसे बहुत सारे उदाहरण है, जैसे अगर हम तो उसी तरह अगर एक वायर की बात करें तो वायर क्या होता है कि अगर वायर में करंट पास हो रहा हो तो वो वन स्टेज है, अगर करंट नहीं पास हो रहा हो तो वो ज़ीरो स्टेज है। मतलब दुनिया की हर चीज़ को ज़ीरो और वन के फॉर्म में कन्वर्ट करना पड़ता है। अब सिर्फ़ ज़ीरो की बात करें या सिर्फ़ वन की बात करें तो उसको क्या बोलते हैं? बिट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? बिट बोलते हैं। जैसे अगर हम आपसे पूछे कि ज़ीरो वन वन ज़ीरो ये कितने बिट का डेटा है? तो ये one two three four four bit का डेटा है। तो ये जो कंप्यूटर का एक्चुअल लैंग्वेज है वो ये है मशीन लैंग्वेज, मतलब सिर्फ़ ज़ीरो और वन को समझ पाता है। बट तो इसका क्या प्रॉब्लम है? इसका सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि ये डिफ़िकल्ट है। दुनिया की हर चीज़ को ज़ीरो वन के फॉर्म में कन्वर्ट करना आम इंसान के लिए पॉसिबल नहीं है। तो उसके बाद आया सी लैंग्वेज। सी लैंग्वेज क्या करता है? सी लैंग्वेज एक्चुअली जो होता है इसमें जो हम लोग स्टेटमेंट लिखते हैं या जो इंस्ट्रक्शन देते हैं वो आपको इंग्लिश लाइक स्टेटमेंट होता है। जो क्या होता है इंग्लिश लाइक स्टेटमेंट, मतलब जैसे हम लोग इंग्लिश में यूज करते हैं ना, इंग्लिश लाइक स्टेटमेंट होता है। तो जो हम लोग इंग्लिश यूज करते हैं ना उस टाइप के होते हैं। बट अभी हम कंप्यूटर की बात कर चुके हैं कि कंप्यूटर सिर्फ मशीन लैंग्वेज को समझता है, तो फिर ये इंग्लिश वाला स्टेटमेंट कैसे समझेगा, इंग्लिश लाइक स्टेटमेंट कैसे समझेगा? तो एक कंपाइलर होता है। कंपाइलर का काम क्या होता है? कंपाइलर होता है।
कंपाइलर का काम क्या होता है कि जो सी लैंग्वेज है उसको किसमें कन्वर्ट कर देना, मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट कर देना। अब कंपाइलर क्या करता है, आप इसे ऐसे समझिए, अगर कोई फॉरेनर इंडिया आता है तो वो गाइड लेकर के चलता है। अब गाइड का काम क्या होता है कि जो फॉरेनर बोल रहा होता है उसे लोकल को लोकल की भाषा में समझाना होता है, और जो लोकल बोल रहा होता है उसे फॉरेनर को फॉरेनर की भाषा में समझाना होता है। मतलब गाइड एज ए इंटरमीडिएट काम करता है लोकल और फॉरेनर के बीच में। तो उसी तरह कंपाइलर, कंपाइलर का काम क्या होता है कि ये जो हमारा सी लैंग्वेज है, ये सी लैंग्वेज क्या होता है, सी लैंग्वेज जो भी प्रोग्रामिंग होता है ना वो यूज़र को, यूज़र की कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग बनाया जाता है। जैसे अगर यूज़र को हम मशीन लैंग्वेज में डायरेक्ट मतलब आपको दे देंगे तो क्या होगा कि बहुत कम लोग कंप्यूटर चला पाएंगे, क्योंकि ये मतलब बहुत ही डिफिकल्ट टास्क हो जाएगा। कंप्यूटर चलाना ईजी हो जाता है इस केस में, जबकि मशीन लैंग्वेज के केस में क्या हो जाता है, कंप्यूटर डिफ़िकल्ट हो जाएगा, तो हर लोग कंप्यूटर नहीं चला पाएंगे। अब कंपाइलर जैसे गाइड पहले से प्रिपेयर्ड होता है, गाइड को फॉरेन की चीज़ें उसे मालूम होती है और लोकल की भी चीज़ें मालूम होती है। ये गाइड की क्वालिटी होती है कि गाइड पहले से चीज़ें ऑब्जर्व कर रखा होता है, सीख रखा होता है। उसी तरह कंपाइलर का होता है, कंपाइलर को जो मशीन लैंग्वेज की, जो मशीन की भाषा है वो भी पता होता है, और कुछ सी लैंग्वेज के जो फंक्शन है उनके क्या मायने हैं, क्या मीनिंग है, वो भी पता होता है। मतलब कंपाइलर क्या होता है, कंपाइलर इंटरमीडिएट होता है मशीन लैंग्वेज और सी लैंग्वेज के बीच में। तो ये था हमारा सी लैंग्वेज की। अगर सी लैंग्वेज की बात करें तो सी लैंग्वेज क्या है, कंप्यूटर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। अब प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जनरली इसलिए बोलते हैं ना, प्रोग्रामिंग का मतलब जैसे यूज़र को यूज़र के ज़रूरत के अकॉर्डिंग बनाया जाता है। जैसे यूज़र को क्या चाहिए आज के टाइम पे, जैसे कोई भी कंपनी या कोई भी प्रोडक्ट का मोटिव ये होता है कि यूज़र को कितना मतलब आराम से आराम दिया जाए, क्योंकि यूज़र जो होते हैं बहुत ही कम एफर्ट में चीज़ें प्राप्त करना चाहते हैं। तो ये प्रॉब्लम होता है कि आप डायरेक्ट कंप्यूटर को मशीन लैंग्वेज में नहीं दे सकते, क्योंकि यूज़र क्या होगा कि मशीन लैंग्वेज में चीज़ें नहीं समझ पाएगा। आप उसको सी लैंग्वेज में आप उससे प्रोग्राम कराइए, सी लैंग्वेज में वो प्रोग्राम करेगा और उसको फिर ये मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट कर देगा और चीज़ें आसान हो जाएगी। तो अगर हम देखें कि what is C language, C language के डेफिनेशन की बात करें तो C is a powerful general purpose programming language. It can be use to develop software like operating systems, databases, device driver and so on. तो सी क्या है, एक कंप्यूटर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। अब इसे डेवलप किया गया था, सबसे पहले अगर हम बात करें तो यूनिक्स नाम का ऑपरेटिंग सिस्टम्स को डेवलप करने के लिए किया गया था, यूनिक्स। तो जैसे अगर हम इसकी हिस्ट्री की बात करें तो ये 1972 में डेवलप किया गया था। ये दुनिया की सबसे बड़ी दुनिया की सबसे पॉपुलर लैंग्वेज है। तो बहुत सारे लोगों को बट आज के टाइम पे ये डाउट है कि 1972 की लैंग्वेज है मतलब बहुत ही पुरानी लैंग्वेज है। तो बहुत सारे ये सवाल करते हैं कि भैया इतनी पुरानी लैंग्वेज आज के टाइम पे हम क्यों करें, क्योंकि आज के टाइम पे अब बहुत सारी इम्प्रूव्ड लैंग्वेज आ चुकी है। जैसे अगर हम बात करें तो सी प्लस प्लस जो सी लैंग्वेज के ही इम्प्रूव्ड लैंग्वेज हैं, जावा की बात करें ये भी सी का इम्प्रूव्ड वर्जन है, या फिर पाइथन की बात करें तो अब बहुत सारी लैंग्वेज आ चुकी है। तो हम इतनी पुरानी लैंग्वेज क्यों करें? तो हम उनको बता देना चाहते हैं कि आज के टाइम पे अब तो सी और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखने वाली है आज के टाइम पे, क्योंकि सी के सबसे बड़े सेक्टर की बात करें तो डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम में जैसे आज के टाइम पे डेटा क्या है, एक टाइप के बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ हो गया है। जैसे आपने बहुत टाइम सुन रखा होगा कि फेसबुक आपके डेटा के साथ ये कर रही है वो कर रही है। डेटा एक्चुअली यूज करती है कोई भी कंपनी होता है आप, आपके डेटा को ऑब्जर्व करके अपने प्रोडक्ट या फिर अपनी कंपनी के वैल्यू इम्प्रूव करती है। तो डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम में अगर आपको डेटा साइंटिस्ट या डेटा एनालिस्ट के तौर पे काम करना है तो सी लैंग्वेज तो आपको बहुत कंपलसरी है, आना ही आना चाहिए। फिर अगर मेजर ऑपरेटिंग सिस्टम्स की बात करें, जो हमारे ऑपरेटिंग सिस्टम्स हो गया, जैसे यूनिक्स जो ऑपरेटिंग सिस्टम है उसको तो डेवलप करने के लिए ही सी लैंग्वेज लाया गया था, जबकि आज के टाइम पे जैसे आपके लैपटॉप में आप जनरली विंडोज़ यूज करते हैं, विंडोज़ हो गया या फिर लाइनक्स की बात करें तो ये जो ऑपरेटिंग सिस्टम्स है इसके मेजर पार्ट आपको सी लैंग्वेज में रिटर्न मिलेंगे। तो अगर कोई कहता है कि सी लैंग्वेज में अब कोई प्रोग्रामिंग नहीं होता तो वो गलत है या फिर उसको नॉलेज नहीं है। फिर उसी तरह अगर हम आज के टाइम पे लगभग ऑलमोस्ट सभी डिवाइस ड्राइवर की बात करता हूँ, जो इनपुट आउटपुट डिवाइस ड्राइवर होते हैं, लगभग आपको सभी के सभी आपको सी लैंग्वेज में रिटर्न मिलेंगे। जैसे कीबोर्ड हो गया या फिर आप माउस, प्रिंटर वगैरह कुछ भी इनपुट आउटपुट डिवाइस जो भी लगाते हैं उनका कुछ एक स्पेशल प्रोग्राम होता है। बिना विदाउट प्रोग्राम वो एक टाइप के बस मशीन रह जाएंगे, उनका कोई मतलब नहीं है। तो उनका एक पर्टिकुलर प्रोग्राम होता है, मतलब वो किस तरह से वर्क करेंगे, किस तरह से काम करेंगे, वो प्रॉपर डिजाइन होता है। तो ये भी लगभग आपको सी लैंग्वेज में, में मिलेंगे। इस तरह अगर एंड्रॉयड के कोर लाइब्रेरी की बात करें जो आज के हॉट टेक्नोलॉजी में काउंट होता है, तो आपको एंड्रॉयड में जो सी लैंग्वेज के बहुत ही इंपॉर्टेंट मिलेंगे। तो अगर कोई कहता है कि आज सी के सी लैंग्वेज में कोई कोडिंग नहीं होता तो वो गलत है। फिर उसी तरह अगर हम ये तो हो गया कि कोडिंग पर्पज़ से, अगर एक स्टूडेंट पॉइंट ऑफ व्यू से या फिर एक प्रोग्रामर के तौर पे मैं कहना चाहूँगा कि सबसे फ़ायदा सी लैंग्वेज के आपको फ़ायदा है कि सी basic लैंग्वेज है, मतलब इससे लैंग्वेज अलग अलग लैंग्वेज डेवलप हुए हैं या डेराइव्ड हुए हैं। तो इन इसके फ़ायदे ये हैं कि जैसे ये सी लैंग्वेज आप प्रोग्रामिंग के पिलर मान सकते हो, क्योंकि ये क्या है, basic है। तो अगर आपके बेस जब मजबूत हो जाएंगे ना तो आप जब दूसरे लैंग्वेज पढ़ रहे होंगे तो आपके लिए चीज़ें बहुत आसान हो जाएगी, क्योंकि आपका पिलर ऑलरेडी मजबूत हो चुका है। तो आपके जो बिल्डिंग अगर फंडामेंटल आपके मजबूत है तो आपके बिल्डिंग बहुत ही मजबूत होंगे। मतलब अगर आप एक बेहतर प्रोग्रामर बनना चाहते हो तो सी लैंग्वेज तो डेफिनेटली करिए। फिर जैसे बहुत सारे स्टूडेंट का ये डाउट होता है कि क्या कंपनी प्लेसमेंट में सी लैंग्वेज से क्वेश्चन आते हैं? बहुत। अगर आप कंपनी इंटरव्यू में बैठते हैं तो सी लैंग्वेज से आपको बहुत ज़्यादा क्वेश्चन मिलेगा। उसका रीज़न, सबसे पहला रीज़न है कि सी लैंग्वेज जो है सबसे basic है, तो लॉजिकली चीज़ें बहुत ज़्यादा है, आपको बहुत कम चीज़ें मेमोराइज करना पड़ता है, बहुत ही ज़्यादा चीज़ें लॉजिकली होता है। तो जिन बच्चों को माइंड लगाने में बहुत मज़ा आता है या फिर मतलब जो बच्चे जो स्टूडेंट पजल सॉल्व करना बहुत पसंद करते हैं उनको बहुत ही बहुत ही मतलब मज़ा आने वाला है ये सी लैंग्वेज में। फिर अगर हम ये अगर बात करें कि क्या सी लैंग्वेज के बेनिफिट दूसरे लैंग्वेज में पढ़ने के टाइम पे मिलेगा, ऑफ कोर्स अगर आप एक बार सी लैंग्वेज कर लेते हैं तो सी लैंग्वेज के ये फ़ायदे हैं कि सी लैंग्वेज में जो फंक्शन यूज होता है, अगर आप जब दूसरे लैंग्वेज कर रहे होंगे जैसे सी प्लस प्लस या फिर पाइथन वगैरह कर रहे होंगे, जावा कर रहे होंगे, तो ये फंक्शन आपको हर जगह मिलेंगे, बस उनके इम्प्लीमेंट करने के तरीके अलग अलग हो जाएंगे। तो ये सी लैंग्वेज के फ़ायदा है। ऐसा नहीं है कि सी लैंग्वेज आप एक बार कर लो तो फिर इसके कहीं यूज नहीं है। अभी फ़िलहाल तो आपको अगर दूसरे प्रोग्रामिंग सीखना चाहते हो तो वहाँ आपको डायरेक्ट यूज मिल जाएंगे। तो चलिए सी लैंग्वेज स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि अगर हम इंग्लिश लैंग्वेज सीखते हैं तो सबसे पहले हमें क्या बताया जाता है, अल्फ़ाबेट बताया जाता है। मतलब अल्फ़ाबेट के कॉम्बिनेशन, मतलब स्पेस अल्फ़ाबेट के लॉजिकल कॉम्बिनेशन से हमारी क्या इंग्लिश लैंग्वेज बनती है। उसी तरह सी लैंग्वेज में क्या होता है कि सी लैंग्वेज में कैरेक्टर सेट होते हैं, सी कैरेक्टर सेट्स होते हैं। ये कैरेक्टर सेट्स होते हैं अल्फ़ाबेट्स के, डिजिट्स और स्पेशल सिंबल्स के। अल्फ़ाबेट में क्या होता है, लोअर केस अल्फ़ाबेट और अपर केस अल्फ़ाबेट। फिर डिजिट में बात करें तो zero one two three up to nine तक। उसी तरह स्पेशल सिंबल्स की बात करें तो ये कुछ स्पेशल सिंबल्स हैं, इनके नेमिंग मैंने यहाँ दे रखा है। यहाँ कुछ आपको ऐसे होंगे, कुछ स्पेशल सिंबल्स के नेमिंग आपको ऑलरेडी पता होगा और जो नहीं पता है उनको आप मेमोराइज कर लें। और जब वीडियो आप देख रहे होते हैं ना तो आप एक नोट्स लेकर के बैठे, क्योंकि कुछ चीज़ें अगर आपको ऐसे होगी कि जो चीज़ें आपको नहीं समझ में आएगी ना उसको नोट कर लीजिए, क्योंकि आगे के जब वीडियो हम कर रहे होंगे तो पिछले कॉन्सेप्ट, पिछली चीज़ें रिवाइज करते रहिए, क्योंकि ऐसा नहीं होगा ना तो फिर चीज़ें आप कनेक्ट नहीं कर पाइएगा तो फिर मज़ा नहीं आएगा। तो आप एक नोट्स रखिए, एक पेन रखिए और जो भी चीज़ आपको डिफ़िकल्ट लगे उसको प्रॉपर नोट करिए। तो ये ये तो सबसे पहले आप काम करिए कि ये जो स्पेशल सिंबल्स है जो आपको नहीं पता है, जिनके नाम आपको नहीं पता है, उनको आप याद करिए। जैसे तो कैरेक्टर सेट से मिलके बनते हैं कांस्टेंट, वेरिएबल एंड कीवर्ड्स। अब अगर हम कांस्टेंट की बात करें तो कांस्टेंट क्या होता है?
कांस्टेंट का सिंपल मीनिंग है कि जिसकी वैल्यू कांस्टेंट हो, मतलब जिसकी वैल्यू फिक्स्ड हो। तो जैसे हम अगर फाइव की बात करें तो फाइव अभी भी फिक्स्ड है, कुछ टाइम बाद आकर के फाइव की वैल्यू देखें तो फाइव ही हो गई, कुछ टाइम और बाद देखें तो फाइव की वैल्यू फाइव ही होगी। तो कांस्टेंट क्या होता है, जिसकी वैल्यू फिक्स्ड हो, मतलब जो टाइम के साथ चेंज नहीं हो। अब अगर हम कांस्टेंट की बात करें तो ये दो लेवल में डिवाइड होता है, primary constant and secondary constant. Primary constant क्या होता है कि जो सेल्फ डिपेंडेंट होता है, मतलब ये इंडिपेंडेंट होता है, ये दूसरे पे डिपेंड नहीं होता, मतलब ये जो बनाने बन, बनाते हैं तो किसी के हेल्प का ज़रूरत नहीं पड़ता। वही सेकेंडरी कांस्टेंट क्या होता है, ये प्राइमरी कांस्टेंट पे डिपेंडेंट होता है। जब हम सेकेंडरी कांस्टेंट का फॉर्मेशन कर रहे होंगे तो उसमें प्राइमरी कांस्टेंट का हेल्प से बनेगा। प्राइमरी कांस्टेंट में बात करें तो इंटीजर आएगा, रियल आएगा, कैरेक्टर आएगा। वही सेकेंडरी कांस्टेंट में बात करें तो array, string, structure, union and enumerator. तो इस वीडियो में अभी हम प्राइमरी कांस्टेंट पे सिर्फ फोकस करेंगे, प्राइमरी कांस्टेंट को डिस्कस करेंगे। आने वाले वीडियो में हम सेकेंडरी कांस्टेंट को एक सेकेंडरी कांस्टेंट का एक एक टॉपिक को एक एक वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो अभी चलिए हम प्राइमरी कांस्टेंट पे डिस्कस करते हैं। प्राइमरी कांस्टेंट में सबसे पहले क्या था, इंटीजर। तो इंटीजर की बात करें, इंटीजर क्या होता है, तो इंटीजर का सिंपल मीनिंग है कि जो होल नंबर में आएंगे, इसमें जो आ, क्या होगा, होल नंबर होंगे। तो जैसे अगर हम आ, बात करें जैसे थ्री, थ्री क्या है, होल नंबर है, मतलब जिसमें क्या होंगे, डेसिमल नहीं आएगा, कोई टाइप का फ्रैक्शन नहीं आएगा। तो जैसे थ्री हो गया या फिर माइनस फाइव हो गया, या फिर बात करें फोर वन थ्री, जो भी हो होल नंबर, ये क्या हो गया, एक टाइप का इंटीजर हो गया। अब जैसे हम अगर पूछे कि क्या टू पॉइंट जीरो ये इंटीजर है, मैथ में क्या होता है कि मैथ में अगर आप टू लिख रहे हो या टू पॉइंट जीरो लिख रहे हो, सेम मतलब है। बट सी लैंग्वेज में ऐसा नहीं है। सी लैंग्वेज में यहाँ डेसिमल आ गया तो ये क्या है, इंटीजर नहीं है। तो आपको इस बात पे बहुत ही गौर करना पड़ेगा कि जैसे ही टू पॉइंट जीरो हो गया ये क्या है, इंटीजर नहीं है, क्योंकि इसमें क्या आ गया, डेसिमल आ गया। इंटीजर में क्या होगा कि डेसिमल नहीं आएंगे, कहीं भी डेसिमल नहीं आएगा। तो जैसे और इसी तरह बात करें तो ये प्लस माइनस दोनों में होगा, जैसे माइनस नाइन। और कहीं कभार कभी कभार ऐसा होगा कि आपको अगर मान लीजिए जैसे यहाँ पहले साइन डिफाइन नहीं है तो पॉजिटिव एज्यूम करना होता है, वो वो होता ही है कि अगर जैसे मान लीजिए ये प्लस फाइव वन टू है तो ये मतलब क्या होगा, प्लस फाइव वन टू है, निगेटिव होगा तो निगेटिव आपको दिखाना पड़ेगा। फिर दूसरा है रियल। तो दूसरा रियल का मतलब क्या होगा, रियल का मतलब है जो डेसिमल के साथ आएगा, जैसे थ्री पॉइंट वन फोर या माइनस टू पॉइंट टू टू, जो भी आएंगे ये पॉइंट में आएगा। अब अगर हम ये पूछे क्या ये रियल है, जैसे 2.0 जो यहाँ इंटीजर नहीं था तो ये अब क्या है, रियल है, क्योंकि यहाँ क्या है, डेसिमल के साथ है, तो ये क्या है, रियल है। तो ये 2.0 आपको याद रखना, इंटीजर नहीं है, क्या है, रियल है। फिर रियल में एक और आता है एक्सपोनेंट फॉर्म में। तो एक्सपोनेंट फॉर्म में कैसे लिखते हैं कि जैसे अगर 3.16 लिखने का तरीका होता है ई, स्मॉल ई या कैपिटल ई भी लिख सकते हैं, 3 पॉइंट ई कैपिटल ई और माइनस फोर, माइनस फोर अगर लिखें तो इसका क्या मतलब होता है कि इसका ये मतलब हो गया कि 3.16 गुना ten to the power minus four, इसका भी सेम मतलब हो गया। अब ये जो आ, आ, हमने देखा है कि एक्सपोनेंट में क्या होता है, ये वाला टर्म्स क्या होता है, मैंटिसा होता है, और ये वाला टर्म क्या होता है, एक्सपोनेंट होता है। तो ये एक्सपोनेंशियल फॉर्म हो गया रियल का। तो अब अगर उसी तरह हम कैरेक्टर की बात करें, कैरेक्टर क्या होता है, तो कैरेक्टर की सबसे पहले अगर हम डिफिनेशन की बात करें तो कैरेक्टर क्या होता है, what is a character constant. A character constant is a single alphabet, single alphabet होगा, अ सिंगल डिजिट और a single special symbols enclose within the single quotes. The maximum length of character constant is one character. तो ये क्या होगा कि कैरेक्टर में क्या होगा कि सिंगल डिजिट हो सकते हैं, सिंगल अल्फ़ाबेट हो सकता है, या सिंगल स्पेशल सिंबल्स जो हमने uh, देखा है वो हो सकता है, और वो भी सिंगल कोट्स के, सिंगल कोट से क्या होगा, इनक्लोज्ड होगा। जैसे ये क्या हो गया, कैपिटल ए, ये अल्फ़ाबेट हो गया, तो ये क्या है, एक टाइप का कैरेक्टर है। उसी तरह सिंगल कोट से अगर हम यहाँ टू की बात करें तो ये क्या हो गया, डिजिट टाइप का हो गया। फिर उसी तरह अगर हम प्लस की बात करें तो सिंगल कोट से इनक्लोज होगा, ये भी क्या है, एक टाइप का कैरेक्टर है। अब अगर हम आपसे पूछें कि क्या ये प्लस थ्री ये क्या कैरेक्टर है, आप सोच के जवाब दीजिए, क्योंकि प्लस थ्री में क्या हो गया कि प्लस स्पेशल सिंबल है, प्लस और थ्री क्या है, ये डिजिट है। तो अभी हम क्या बोले थे, कैरेक्टर क्या होगा कि इसकी मैक्सिमम लेंथ क्या होगी, वन होगी, मतलब सिंगल डिजिट हो सकता है, सिंगल अल्फ़ाबेट हो सकता है, या सिंगल स्पेशल सिंबल्स हो सकता है। इसमें क्या है, दो है, इसमें स्पेशल सिंबल्स भी है और डिजिट भी है, तो इसलिए ये क्या है, कैरेक्टर नहीं है। हाँ, ये कैरेक्टर सिर्फ जैसे इनक्लोज प्लस अलग हो जाए, ये सिर्फ कैरेक्टर है, ये थ्री ये कैरेक्टर है, बट यहाँ क्या हो रहा है, दो वैल्यू आ रहे थे, जबकि क्या होना चाहिए, सिंगल डिजिट होना चाहिए, सिंगल अल्फ़ाबेट होना चाहिए, या सिंगल स्पेशल सिंबल्स होने चाहिए। तो ये कैरेक्टर होते हैं। <clears throat> तो ये आ, मिलकर बने होते हैं कैरेक्टर सेट से। कैरेक्टर सेट से मिलकर क्या बनता है, कांस्टेंट। कांस्टेंट में क्या होते हैं, इंटीजर होते हैं, रियल होते हैं और कैरेक्टर होते हैं। इंटीजर क्या है, जो होल नंबर हो। रियल में क्या होगा, जो डेसिमल के साथ हो गए। अगर एक्सपोनेंट की बात करें तो ई आएगा, जिसका मतलब क्या होता है, वो पावर में चला जाएगा, एक्सपोनेंट का टर्म है ये, वो पावर में चला जाएगा। ये स्मॉल ई से भी कैपिटल ई से भी डिनोट कर सकते हैं। कैरेक्टर में क्या होगा, सिंगल अल्फ़ाबेट, सिंगल डिजिट्स और single special symbol enclose within a सिंगल कोट्स, ये सिंगल कोट से इनक्लोज रहेगा। तो ये था हमारा कांस्टेंट, ये प्राइमरी कांस्टेंट थे। सेकेंडरी कांस्टेंट की आ, मैं अलग अलग सेपरेट वीडियो बनाऊंगा आ, क्योंकि वो थोड़े लम, मतलब थोड़ा लंबा पड़ेगा उनका वीडियो। तो अभी ये हमारा प्राइमरी कांस्टेंट है। अब अगर हम वेरिएबल्स की बात करें, क्योंकि हमने अभी देख लिया, क्या देखा हमने, कांस्टेंट, और कैरेक्टर सेट से क्या क्या मिलकर बनता है, कांस्टेंट, वेरिएबल्स एंड कीवर्ड्स। तो आ, हमने कांस्टेंट देख लिया, अब अब वेरिएबल्स देखते हैं। अब अगर हम वेरिएबल की बात करें तो what is a variable? तो variable is the name of memory location. Unlike constant, variable are changeable. We can change value of variable during execution of a program. तो वेरिएबल का सिंपल मीनिंग क्या है कि वेरिएबल वेरी करेगा, टाइम के साथ वेरी करेगा। जैसे अगर हम एक्स कोई वेरिएबल लिए हैं, अब इसकी वैल्यू नहीं हो सकती। अब इसकी वैल्यू मतलब वैल्यू क्या होगा, टाइम के साथ चेंज होते रहेगा। जैसे अभी एक्स इक्वल टू हमने थ्री लिखा, तो अभी फिलहाल क्या है, एक्स की वैल्यू थ्री है। मैंने आगे एज्यूम किया कि वाई इक्वल टू फाइव है। फिर कुछ टाइम बाद हमने एज्यूम किया कि एक्स की वैल्यू क्या है, वाई के बराबर है। तो ये लाइन एग्जीक्यूट हुआ तो एक्स की वैल्यू थ्री, ये लाइन चला तो एक्स की वैल्यू फाइव, जब ये लाइन पे पहुंचा तो क्या हो गया, एक्स इक्वल टू वाई। अब वाई पहले लाइन में क्या एज्यूम कर रखे हैं, फाइव, तो यहाँ क्या हो गया, एक्स इक्वल टू फाइव, मतलब एक्स की वैल्यू क्या हो गई, वेरी कर रही है। तो वेरिएबल क्या होगा कि जिसकी वैल्यू टाइम के साथ वेरी करे, मतलब जो वेरिएबल जो टाइम के साथ चेंज हो जाए। प्रॉब्लम होता है वेरिएबल के नेमिंग में, प्रॉब्लम नहीं मतलब आपको बहुत सारे चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा। जैसे वेरिएबल के नेमिंग के कुछ रूल्स होते हैं। जैसे अगर हम पहले रूल की बात करें तो सबसे पहले वेरिएबल का नेम जब भी लिखेंगे तो आप तीन ही चीज़ का यूज करेंगे। आप डिजिट यूज कर सकते हैं, डिजिट में जीरो टू नाइन कुछ भी यूज कर सकते हैं, zero one two three four जो भी मन कर रहा हो। अल्फ़ाबेट में आप लोअर केस अपर केस, मतलब लोअर केस में मतलब स्मॉल ए बी सी जो भी जेड तक, आ, फिर उसी तरह अपर केस में ए टू जेड तक। फिर अगर स्पेशल सिंबल्स में बात करें तो सिर्फ अंडर स्कोर का यूज करिएगा। क्या अंडर स्कोर का यूज करिएगा, ये मतलब वेरिएबल के नेमिंग में आपको ध्यान रखना पड़ेगा। पहला रूल क्या है, आप डिजिट का यूज कर सकते हैं सिर्फ, अल्फ़ाबेट में आप लोअर केस अपर केस दोनों यूज करिएगा, और स्पेशल सिंबल में अंडर केस अंडर स्कोर का यूज करिएगा। फिर दूसरा चीज़ आपको ध्यान रखना कि जब भी स्टार्ट करिएगा वेरिएबल का नेमिंग तो आप डिजिट का पहले यूज मत करिएगा, डिजिट का पहले कभी भी यूज नहीं करिएगा। तो do not do not use digit फ़र्स्ट। तो आप कभी भी डिजिट को पहले नहीं लिखिएगा। फिर तीसरा रूल आपको क्या ध्यान रखना है कि आप जब भी नेमिंग कर रहे होंगे तो ये अंडर स्कोर जो होगा, अंडर स्कोर आप पहले भी स्टार्ट कर सकते हैं, लास्ट में भी स्टार्ट कर सकते हैं। अंडर स्कोर का यूज आप कहीं भी कर सकते हैं। तो underscore use everywhere, underscore आप कहीं भी यूज कर सकते हैं। फिर आ, अगर हम आ, अगर हम बात करें कि आप जब भी वेरिएबल का नेमिंग, चौथा रूल की बात कर रहा हूँ कि अगर जब भी आप वेरिएबल का नेमिंग यूज कर रहे हैं तो आप कभी भी जैसे कॉमा या फिर ब्लैंक स्पेस, ब्लैंक स्पेस वगैरह नहीं दे सकते आप। जैसे अगर आप ऐसे लिख रहे हैं कि राज, ये मान लीजिए वेरिएबल का नेमिंग लिख रहा हूँ Raj comma two is equal to, मान लीजिए वेरिएबल कोई है हमारा, मान लीजिए टू है, टू यहाँ कंफ्यूज कर जाएगा तो मैं थ्री ले रहा हूँ, तो इसकी वैल्यू टू, तो ये गलत नेमिंग है क्योंकि आपने यहाँ क्या रखा है, ब्लैंक स्पेस रखा है। या फिर कॉमा भी दीजिएगा, कॉमा तो आप यूज ही नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ स्पेशल सिंबल्स में क्या सिर्फ अंडर स्कोर यूज कर सकते हैं। तो आप यहाँ ब्लैंक स्पेस की जगह अंडर स्कोर यूज कर सकते हैं, मतलब राज अंडर स्कोर टू ये वेरिएबल का नेमिंग हो सकता है। तो आपको इन बातों का ध्यान रखना पड़ेगा। पांचवा, आपको जो कीवर्ड्स अभी हम पढ़ाएंगे, आप कोई भी कीवर्ड्स का नेम वेरिएबल नेमिंग के तरह नहीं ले सकते। जो हम आगे कीवर्ड्स बताने वाले हैं वो कीवर्ड्स आप वेरिएबल नेमिंग के तरह यूज नहीं कर सकते हैं, तो कीवर्ड का आप यूज नहीं करिएगा। तो ये कुछ रूल्स हैं। फिर आगे भी बहुत सारे रूल हैं कि जब जैसे अगर दो वेरिएबल नेम का यूज कर रहे हैं तो सेपरेट आप अंडर स्कोर से करिएगा, वो आगे देखेंगे। अभी कुछ ज़्यादा मतलब अभी आप इन पांच चीज़ों का ध्यान रखिएगा। फिर आ, अगर हम नेम, इसका तो क्या हो गया कि वेरिएबल का नेमिंग, नेम मुझे पता हो गया कि नेम अगर लिखना होगा तो हम कैसे लिख सकते हैं। अब अगर हम वेरिएबल की बात करें तो वेरिएबल किस टाइप का है ये कैसे पता चलेगा कि वेरिएबल टाइप का क्या है, मतलब टाइप ऑफ वेरिएबल कैसे पता चलेगा कि type, types of variable, variables, variables किस टाइप का है ये कैसे पता चलेगा। तो अगर हम मान लेते हैं एक वेरिएबल है राज, जिसकी हमने वैल्यू ले लिया फाइव, तो ये वेरिएबल का नेम क्या हो गया, राज है, नाम क्या है, राज है। इसकी वैल्यू, इसकी वैल्यू क्या है, फाइव है। अब किस टाइप का ये डिपेंड करेगा कि वेरिएबल किस टाइप का डेटा स्टोर कर रखा है। हमने फाइव अभी डिस्कस किया था, फाइव किस टाइप का डेटा, इंटीजर। तो इंटीजर टाइप के डेटा को आ, किस टाइप का वेरिएबल बोलेंगे, इंट टाइप का। किस टाइप का बोलिएगा, इंट टाइप का। अगर यही राज अगर 5.0 होता है तो 5.0 क्या बोले थे, रियल होता है। तो जैसे ही रियल होगा तो अब ये क्या इंट नहीं होगा, रियल का आ, रियल आ, को दिखाने के लिए हम आ, यूज करते हैं फ्लॉट का।
स्मॉल एफ फ्लॉट, ये स्मॉल होता है, तो फ्लॉट का यूज करते हैं। उसी तरह अगर कोई यहाँ कैरेक्टर हो जाए, ये 5.0 की जगह अगर कोई कैरेक्टर हो जाए, मान लेते हैं ए है, तो कैरेक्टर का जो वेरिएबल का टाइप होगा वो क्या होगा, कैर टाइप का। मतलब सिंपल मीनिंग है कि जिस टाइप का वेरिएबल, जिस टाइप का वैल्यू स्टोर कर रखा होगा वो वेरिएबल उसी टाइप का होगा। जैसे अगर वो इंटीजर डेटा स्टोर कर रखा होगा, इंटीजर वैल्यू स्टोर कर रखा होगा तो वो इंट टाइप का होगा। अगर वो रियल वैल्यू कर रखा होगा तो फ्लॉट टाइप का होगा। अगर वो कोई कैरेक्टर रखा होगा तो कैर का होगा। तो ये था हमारा वेरिएबल्स। वेरिएबल में हमने क्या देखा, सबसे पहले वेरिएबल क्या होता है कि जिसकी वैल्यू क्या हो, मतलब चेंज हो। वेरिएबल के नेमिंग में आपको क्या याद रखना है कि वेरिएबल जब भी हम लिख रहे होंगे तो डिजिट अल्फ़ाबेट अंडरस्कोर का यूज़ करेंगे। कभी भी हम डिजिट फर्स्ट में नहीं लिखेंगे। जैसे अगर आप ऐसे नहीं लिखिएगा कि वन राज का मतलब हो गया थ्री या वन राज का मतलब हो गया टेन, जो भी वैल्यू हम रख रहे हैं, तो ये वन राज जैसे लिखिएगा तो ये गलत हो जाएगा, क्योंकि आपने क्या यूज कर लिया है, डिजिट को फर्स्ट में यूज किया, यूज किया। फिर उसी तरह अगर बोले underscore use, underscore use everywhere, तो अगर ऐसे लिख सकते हैं underscore Raj is equal to ten, ये सही है, क्योंकि अंडरस्कोर आप कहीं भी यूज़ कर सकते हैं, बीच में, आगे पीछे कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। कॉमा वो तो देना ही नहीं है। ब्लैंक स्पेस, आप ब्लैंक स्पेस यहाँ देख चुके थे कि ब्लैंक स्पेस आप नहीं छोड़ सकते। तो ये कुछ रूल्स हैं, कीवर्ड्स आपको यूज नहीं करना है। तो अभी हमने देख लिया था कांस्टेंट देखा, वेरिएबल देख लिया, अब हम देखेंगे keywords. What are keywords? Keywords are predefined reserved word in C language and each of which is associated with a specific feature. These words help us to use the functionality of C language. They have a special meaning to the compilers. तो जैसे हमने बात किया था कि गाइड, गाइड क्या होता था कि जो फॉरेनर और लोकल के बीच में क्या होता था, इंटरमीडिएट। तो वैसे कंपाइलर क्या होता है, कंपाइलर का काम क्या होता था कि जो सी लैंग्वेज, जो हमारा सी लैंग्वेज है उसको कन्वर्ट करना मशीन लैंग्वेज में। तो ये ऐसा तो नहीं है कि कोई जादूगर है वो ये जादू से सी लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट कर देगा। तो इसमें क्या होता है ना कि ये एक टाइप का इसमें बहुत सारे वैल्यू पहले से फिट होती है कि आपको इसका मतलब ये समझना है, इसका मतलब ये समझना है, मतलब इसमें कोड हो, हुए रहते हैं। जैसे आप कोड वर्ड समझते हैं ना कि कोड वर्ड, जैसे कोई कोड का यूज करते हैं कि इसका आ, मतलब ये होता है, तो उसी तरह इसमें कुछ कोड वर्ड्स होते हैं।
तो वो उसका मतलब ये जैसे ही सी लैंग्वेज में यूज करते हैं तो उसका वो मतलब समझ करके उसके अकॉर्डिंग वो मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट कर देगा। तो ये एक टाइप का जैसे वर्ड का प्री डिफाइंड मीनिंग होता है, वो पहले से डिफाइंड होता है, कंपाइलर को पहले से पता होता है कि इसका मतलब क्या होता है। जैसे आपको एक सिंपल, अभी प्रोग्रामिंग पे आप ध्यान मत दीजिएगा, बस ये समझिए कि अगर जैसे कोई इफ़ इफ़ मान लीजिए इफ़ एक कीवर्ड्स है, तो इफ़ का मतलब होता है कि अगर इसके अंदर इसके अंदर कुछ भी, जैसे मान लीजिए एक्स की बात कर रहा हूँ, एक्स ग्रेटर देन थ्री है, तो अगर ऐसा हो तो आप जो होता है कि ये जो इसके अंदर जो भी जो भी रिटर्न होगा वो एग्जीक्यूट कर देना। मतलब अगर ये स्टेटमेंट सही है, जैसे मैंने आ, कोई user x equal to four ले लिया, तो फोर क्या है, एक्स क्या हो गया, फोर थ्री से बड़ी है, मतलब ये कंडीशन सही है, तो ये कंडीशन सही है तो इसका मतलब क्या हो गया कि इसके अंदर जो कोड है वो रन करो। और अगर ऐसा नहीं है, अगर मान लीजिए एक्स चार नहीं, एक्स क्या है, टू है, तो फिर उसको क्या करो कि एल्स एल्स एक है जिसको फिर रन कर दो। मतलब एक्स अगर टू है मतलब ये वाला कंडीशन फॉल्स हो गया, तो ये इफ़ वाला स्टेटमेंट नहीं रन होकर के एल्स वाला रन होगा। तो अब ये इफ़ एल्स का पहले ऑलरेडी ऑलरेडी ये कंपाइलर को पता है कि इफ़ है मतलब ये अंदर वाला स्टेटमेंट सही है तो ये वाला रन कराना है, अगर नहीं है तो ये वाला रन कराना है। तो ये ऑलरेडी पता होता है कंपाइलर को। कंपाइलर बहुत सारे, जैसे 32 कीवर्ड्स होते हैं जिनका ऑलरेडी मतलब पता होता है। सी लैंग्वेज में 32 होते हैं, अलग अलग कंपाइलर के लिए अलग अलग लैंग्वेज में अलग अलग कीवर्ड्स होते हैं। तो जैसे ये हमारे कुछ कीवर्ड्स हैं, जैसे ऑटो, ब्रेक, केस, जैसे ये कुछ थर्टी टू कीवर्ड्स हैं, auto, break, case, char, continue, do, default, const, double, else, enum, extern, for, if, go to, इस तरह से थर्टी टू कीवर्ड्स हैं जिनको आप एक बार ध्यान रखिए, क्योंकि याद करना थोड़ा डिफिकल्ट है, क्योंकि इनके जैसे कुछ तो अभी फ़िलहाल यूज होंगे, जैसे do, if, else, for, size of, sort, float, register, ये सब का यूज प्रोग्रामिंग के वीडियो जब हम स्टार्ट करेंगे, आपको हम प्रोग्राम करके दिखाएंगे, डायरेक्ट यहाँ प्रोग्राम करके दिखाएंगे। तो जब प्रोग्रामिंग के वीडियो स्टार्ट करेंगे तो कीवर्ड्स का यूज करेंगे। तो जब हम कीवर्ड का यूज करेंगे तो वहाँ आपको प्रॉपर उनका काम, उनका वर्किंग बताएंगे। जैसे इफ़ एल्स का यहाँ वर्किंग बताया ना कि इफ़ एल्स का काम क्या है कि अगर यहाँ जो यूज़र डेटा दिया, अगर ये इफ़ वाला स्टेटमेंट सेटिस्फाइड है तो ये अंदर का कोड रन हो जाएगा, अगर नहीं सेटिस्फाइड है तो एल्स वाला, एल्स के अंदर ये, इसके अंदर जो भी कोड होगा वो रन हो जाएगा। तो ये जैसे हर अलग अलग कीवर्ड्स का अलग अलग काम होता है, बट वो पहले से डिफाइंड होता है, वो कंपाइलर को ऑलरेडी पता होता है कि ये कीवर्ड है, उसका ये मतलब है। तो आज के लिए इतना ही, अगले वीडियो में हम आगे क्या देखेंगे। तो अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। थैंक यू. तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।